slim and stylish smartphone under 15,000 तो भाई अगर आपका बनेर 15,000 है 15,000 के बरे रेंज में आपका कोई स्मार्टफोन चाहिए तो जार आज मैं आपको टॉप 3 स्मार्टफोन बताऊंगा पाइंक लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ अगर आप सीधा चाहिए चाहिए आपके लिए यह स्मार्टफोन पोफेक्ट डील हो सकता है प्लस इसके कलर वगारा बहुत ही ज स्मार्टफोन है मैं आपको स्पैसिफिकेशन बता देता हूँ ज्यादा डीपली नहीं बताऊंगा वीडियो की लेंथ ज्यादा हो जेगी तो में स्पैसिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो आपको यह सुपर एमुलेट डिस्प्लेई देखने को मिल जाते है शिक्स अब आपो एक दिन आपने जतने भी पंगिय लेने है आप ऑप लिए नॉलि Yakर खार तो सकते हो लेकिन अपको केस डाल करे इसको को यूजद करना पड़ेगा नहीं तो scratch वगर आने के डर रहते हैं और कोई भी problem, issue नहीं देखने को मिलेगी अगर आपने long time पिड़े से smartphone को use करना है यह आप कर सकते हो अगर आप रखना चाते हो, देखना चाते हो, जैसे भी करना चाते हो, कर सकते हो, प्लस में आपको ये भी नमबर टू भी बात करो, नमबर टू पर यार मैंने रखा Redmi Note 10 को, तो यार ये smartphone आपको बारानजार से start हो जाता है, चौदानजार के बेड़े तक चला जाता है, मतलब इसके दो या तीन वीड़ा थे हैं, जो भी आपके price range में सेट बैड़ था भी आप उसके और जा सकते हो, ये तीन कलर से में देखने को मिलता है, तीन ओ कलर बहुत सगे, बहुत सगे, बहुत ही ज्यादा अपर है, slim and stylish design आप इसको बोल सकते हैं, प्लस आपको super AMOLED display देखने को मिल जाती है, जो की Gorilla Glass 3 की production के साथ देखने को मिल जाती है, नया launch हुआ है, तीन वेड़े में देखने को मिलता है, प्लस आपको micro SD card slot भी देखने को मिल जाता है, अगर आप storage ज्यादा रखने के शुकिन हो, आप ज्यादा ही रखते हो, तो आप memory card जो है, वो इ Snapdragon 678 देखने हो, मिल जाता है, जो की 11 nanometer technology के साथ बेस देखने हो, यार प्रसेसर इतना भी तगड़ा नहीं है, अगर आप hardcore कीमिंग करना चाहते हो, मैं आपको recommend बिल्कुल भी नहीं करने वाला, ये दोनों फोन आप बिल्कुल भी मतलेना, जो मैं आगे फोन बदाऊंगा, आप उसके और जा सकते हो, camera की बातों के लिए, इसमें आपको core camera मिल जाएगा, जिस पर आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो, भी 30 fps पर आपको 30 map अपक सर्क की selfie देखने को मिल जाती है, 5000 mm की bandering मिल जाती है, प्लस आपको 33 watt का fast charger देखने को मिल जाता है, तो यार में specification में आप आपको बता दिया, Redmi Note 10 के भी, ज्यादा deeply में अभी भी नहीं जा रहा है, मैं बहुत ही ज्यादा deeply आपको बता सकता हूँ, लेकिन वीडियो का length ज्यादा हो जगा, कोई भी उसका वैदा बगरा है, नहीं है, ठीक है, तो अगर आपने जाना है, Redmi Note 10 के और आप इस smartphone के और भी ज्यादा सही है, अगर मैं लुक को नमबर दूँ, तो यार मैं 10 में से 9 तो दूँगा, विकर सच में लुक के जा कलर सुगारा, बहुत ही जादा प्यारे देखने को मिल जाते है, आगे बात करते है, नमबर 1 की, नमबर 1 की बात करोई, नमबर 1 पर यार मैंने रखा, Redmi Note 9 Pro Max को, पहले इसका प्राइस देखने को मिल जाता है, इसका ग्रे कलर बहुत ही ज्यादा सूड करता है, प्लस जे स्पैसिफिकेशन के पूरा लुड़िड़ा से दो, so that's why, sorry, मैं इसको नमबर 1 पर रखा, और कोई भी रीजन नहीं देखने को मिल ता, आपको कलर डिजाइन व आपको 3 colors में देखने को मिल जाता है, आपको IPS LCD देखने को मिल जाता है, जो की 8 nanometer technology के साथ, अगर आप hardcore gaming करना चाहते हो, multi-dasking करना चाहते हो, आपके लिए ये smartphone perfect deal हो सकता है, camera भी बहुत अगर आपको core camera setup देखने को मिल जाता है, जिस पाफोर के वीडिर शूचने को मिल ज कर सकते हो, selfie की बात करूँ, आपको 32 map सा selfie देखने को मिल जाते है, बैंटरी की बात को आपको 5020ms की बैंटरी देखने को मिल जाते है, मतलब आपका एक दिन तो 9 भी निकाल देगी, अगर आपने मतलब hardcore use करना बहुत ही जादा use करना है, आप इस लिए 9 भी कर सकते हो, आपक को top 3 smartphone बता दिये, so I hope कि मैंने गुमाफरा करने ही बताया आपको, तो I hope कि आपको मेरी विए चल लगी, यार वीडियो को अची लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, दोस्तों को बेदना, दोस्तों के भी देना, उनको भी कहा दना कि जान आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देखने को मिल जाएक को चाड़ कर देना, मेलता नाक्स्त वीडियो में नए वीडियो को साथ, तेंक यू